गाजियबाद से बड़ी खबाया जहां डंपिंग ग्राउंड ना हटाने पर 200 करोड का जुर्माना लगाया गया है NGT ने निगम और GDA पर 200 करोड का जुर्माना लगाया है ये बड़ी जानकारी आपको देदे दोनों वे भागों को एक महा के अंदर जुर्माना जमा करने के आदेश भी दिये गए है छे महीने के अंदर डंपिंग ग्राउंड हटाए जाने के आदेश दिये हैं ये पूरा मामला था और क्या उस पर कारवाई की गई है देखिए इस तरह से निगम की जुबेदारी बंगती है कि कहीं भी पूरा तरगों पर नाएग जो कावार के कलोनी हैं उनमें डंपि ग्राउंड ना बनें उसी पर लेते हुए जो पैस लोग रिष्ट करता है उन फिल्प निगिटी में जहते हैं और नगिटी में जाने के बात नगिटी में इसने सफ्ट कड़म उठाया है और इसने की जोनों विभार यानि की नगर निगम और जीडिये जीडिये पर 50 करोड और नगर निगम पर टेस्ट करोड़ है काफी बड़ा जुरुमाना अमाउंट है और जल से जल इसे जमा करने के भी आदेश चुनाए है तहीना कहीं हम वो इसमार्शिटी की बात करते हैं इसमार्शिटी में तरह तरह की योटनाई लाते हैं लिकिर अगर पूरन स्टरन की बात की जाए तो नहीं भी थोर स्टरम पूरन स्टरन के लिए नहीं उठाई जाते हैं इसके बाद गंडिगी का जो अंबार है वो देशने को मिलता आवास के हैं सलोनियों में और सरको पर तो उसी को देखते हुए जो एंजीटी है एंजीटी ने इसमें आदेश जारी किया है और काफी बड़ा एमाउंट का चुर्माना इसमें लगाया गया है चलिए बिल्कुल को ये बड़ी कारवाई की गई है और 6 महीनी के अंदर इसे हटाने के निरदेश भी दे दिये गए है एंजीटी के तरसे बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी देने शक्ती और चलिए सी बीच गाजेबाद से एक और बड़ी खबर आ रही है 70 भवन मालिकों पर दर्ज होगा केस ये बड़ी जानकारी मिल रही है मालिकों ने पंजीकरण कराई बिना किराय पर दिये है संपती यर्साइक संपतियों को किराय नामा पंजीकरण किये कराई बिना देना पर सकता है भारी स्टांप विभाग ने संपतियों को पहचानना शुरू कर दिया है और स्टांप विभाग ने 104 भवलों को चिनहित करके मालिकों को नोटेस देश दिया है सत्तर भवन मालिकों पर स्टांप विभाग में केस दर्चुबा है ये बड़ी जानकाली फिलाल कासे बात से मिल रही है सत्तर जो भवन मालिक है उन पर मामना तर्च किया है